नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? Devbhoomi Education Point में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी दोस्तों, और उसी सीरीज़ में अभी मैं आपको बताऊंगा कुछ यहाँ पर नए पद निकले हैं, दो तीन जगह पर निकले हैं। एक तो Matsya Vibhag में निकले दोस्तों, उसके बारे में बताऊंगा। दूसरा गन्ने गन्ना पर्यवेक्षक में निकले हैं, ठीक है, और एक सहकारी वाले में भी निकले हैं, तो उसमें भी बताऊंगा। गन्ना पर्यवेक्षण पर्यवेक्षक में है, मत्स्य निरीक्षक में है, और एक तीसरा है राजकीय सहकारी पर्यवेक्षक के, और उसके साथ ही साथ कुछ अन्य पद भी हैं। तो फिलहाल हम अभी डिस्कस करेंगे आपसे मत्स्य निरीक्षक के पदों के। तो इसमें जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर प्रकाशन की तिथि यानी कि आज आठ तारीख को ये प्रकाशित हुआ है, और आवेदन प्रारंभ यहाँ पर बीस जनवरी से इसके आवेदन प्रारंभ होंगे। बीस तारीख से आप फॉर्म भरेंगे और पंद्रह मार्च सॉरी पाँच मार्च तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और परीक्षा का अनुमानित समय इसमें अगस्त दो हज़ार बाईस दिया गया है, तो कम से कम अगस्त दो हज़ार बाईस और अधिक से अधिक कोई लिमिट नहीं, कभी भी एग्जाम हो सकता है। ये कुछ खास चीज़ है, देख लेते हैं इसमें पद पद कितने पद हैं, क्या हैं और क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता ही है, संख्या कभी भी घटाई बढ़ाई जा सकती है। और ओटीआर के बारे में मैं हमेशा आपको बताता हूँ, ओटीआर आपका बना होना चाहिए, अगर नहीं बना तो अब मैं आपको बता, मेरे चैनल पर आपको वीडियो मिल जाए कैसे ओटीआर बनाना है। तो मार्च तक की डेट है इसमें, तो आप इसको बहुत अच्छा अच्छे तरीके से आसानी से भर सकते हैं। कोई भी चीज़ की दिक्कत आती है तो आप मुझे भी बता सकते हैं। तो फटाफट से ज़्यादा देर ना करते हुए भली भांति हम जो है आ, समझ लेते हैं कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, क्या भरना है, ये सारी डिटेल, क्योंकि फॉर्म भरने से पहले आपको पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे मत्स्य निरीक्षक का, तो सबसे पहले मत्स्य निरीक्षण निरीक्षक का ही है Matsya Vibhag के अंतर्गत। तो इसमें अट्ठाईस पद हैं टोटल, ठीक है, टोटल अट्ठाईस पद हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे अनुसूचित जाति के लिए पाँच पद हैं, ठीक है, और अनुसूचित जनजाति के लिए एक पद है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चार पद, आरक्षित रूप से कमजोर वर्ग के लिए तीन, सामान्य के लिए पंद्रह, टोटल अट्ठाईस पद हैं। इसमें वुमेन है और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट फ्रीडम फाइटर हैं और एक्स सर्विसमैन है, ऑर्फन है, पीएच हैं, ये सबके अलग अलग पद हैं। तो अगर इसमें प्योर की बात करें तो प्योर पद इसमें आपको उन्नीस पद मिल जाए जाते हैं टोटल, जिसमें से चार पद एससी के लिए, एक पद अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए, और तीन पद जो है ओबीसी के लिए, और दो पद ईडब्ल्यूएस के लिए, और नौ पद यहाँ पर आपको जनरल के लिए मिलेंगे जो प्योर पद होते हैं, ठीक है, टोटल उन्नीस पद हैं। अब इसमें जो मेन चीज़ है वो है एज। एक तो सबसे पहले एज आती है मेन, और दूसरा इसमें शैक्षिक अर्हता आती है। आयु सीमा इसमें इक्कीस से बयालीस वर्ष तक की मांगी गई है, और एक वर्ष का आपको जो है छूट मिलने वाली है, जैसे कि आपको पता है कोविड की वजह से, जो कि आजकल के एग्जाम में आ, मतलब आजकल जो भी भर्ती आ रही है उसमें एक वर्ष आपको अतिरिक्त दिया जाता है।
ठीक है, चलिए इसको हम आगे डिस्कस कर लेंगे थोड़ा। शैक्षिक अर्हता जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, शैक्षिक अर्हता देख लेते हैं। तो शैक्षिक अर्हता के अंतर्गत दोस्तों इन्होंने दिया है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से मत्स्य विज्ञान में आपका स्नातक की उपाधि आपकी होनी चाहिए। ठीक है, तो मत्स्य विज्ञान में स्नातक की उपाधि आपके पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर इसके अलावा अथवा में दिया है नीचे, या अगर आपके पास ये मान लीजिए नहीं है तो आपका सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य उपाधि होनी चाहिए, उसी के समकक्ष मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। ठीक है, उसी के समकक्ष। और तीसरा, अगर आपके पास मान लीजिए पहले के ये दोनों नहीं है, तीसरा अगर आपने गोविंद बल्लभ पंत कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय से मत्स्यिकी विज्ञान में चार वर्ष का स्नातक पाठ्यक्रम कंप्लीट किया है तो तब भी आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। तो तीन चीज़ें यहाँ पर दी गई थी, उन दोनों में से, इन तीनों में से अगर आपके पास एक भी चीज़ है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। चलिए उसके बाद है लिखित प्रतियोगी परीक्षा के परीक्षा हेतु पद के अनुसार पाठ्यक्रम। तो अगर आपकी जो लिखित परीक्षा होगी उसका पाठ्यक्रम, उसका जो फॉर्मेट रहेगा वो कैसा रहेगा। सौ अंकों की एक परीक्षा होगी जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन जिसमें आते हैं, ठीक है, एमसीक्यूज आते हैं, दो घंटे की ये परीक्षा होगी। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ये बता देंगे बाद में। इसका डिटेल जो आएगा सिलेबस वो भी आपको बता दिया जाएगा। यानी कि कुल मिला के मान लो आप सौ नंबर की आपकी परीक्षा होनी है। ठीक है, और इसमें जो आपकी न्यूनतम अर्हता इसमें मांगी गई, जैसे मत्स्य के लिए आ, से डिप्लोमा मांगा गया ग्रेजुएशन, तो इससे संबंधित ही मतलब ग्रेजुएशन लेवल का ही आपसे पूछा जाएगा। लिखित प्रतियोगी परीक्षा के बारे में आपको पता ही है दोस्तों, 45 परसेंट अंक आप जो है चाहिए पास होने के लिए, किसको, सामान्य और ओबीसी के श्रेणी के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए, और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के श्रेणी के जो बच्चे हैं उनको 35 प्रतिशत अंक लाने होते हैं पास होने के लिए, क्वालिफाई करने के लिए। ठीक है, ये एससी और एसटी के लिए है और ये जनरल और ओबीसी के लिए है। ठीक है, तो ये चीज़ें ध्यान रख लेना बाद में, क्योंकि जब मेरिट लिस्ट आती है हमारा नाम नहीं आया वगैरह, ये ऐसे आप लोग बोलते हो। ठीक है, ये सारी चीज़ें अब कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो मेन मेन था ये मैंने आपको बता दिया। और आयु सीमा जो है वो सबसे मेन होती है। आयु के बारे में एक वर्ष की छूट मैंने जैसे कि आपसे पहले ही बोला था, एक वर्ष की छूट आपको दी जाएगी। और एज का जो कैलकुलेशन होगा दोस्तों, एज की जो गणना होगी एक जुलाई 2021 को आपकी एज की गणना होगी। ठीक है, तो एज की गणना आपकी होगी, तो यानी कि अट्ठाईस सॉरी इक्कीस से बयालीस वर्ष की एज दी गई थी, तो एक साल आपको अधिक दिया जाएगा, तो इक्कीस से अब कितना हो जाएगा, ये तैंतालीस वर्ष हो जाएगा। अगर एक जुलाई 2021 को आपको तैंतालीस वर्ष से कम होते हैं, चाहे एक दिन भी कम होगा तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, अगर इकतालीस तैंतालीस फोर्टी थ्री से अगर एक दिन भी ज़्यादा हो जाएगा तो फिर आप इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए जो है पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, यहाँ पर को दी गई है, जैसा कि यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। ठीक है, और बाकी और भी चीज़ें इसमें अधिकतम आयु सीमा में दस वर्ष की छूट दी जाएगी उत्तराखंड दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। तो दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए दस वर्ष की छूट दी जाएगी। कुछ ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये सारी चीज़ें बताना इतना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम जितनी भी भर्ती आती है हर किसी में इन चीज़ों को बता देते हैं, तो ये सारी चीज़ें सेम वही रहने वाली है। जो मेन होती है, जितनी भी भर्तियाँ आती है उसमें एक क्या होता है, एक तो एज का एक फैक्टर रहता है, एज बताना ज़रूरी होता है। दूसरा इसमें जो क्वालिफिकेशन होती है, क्वालिफिकेशन बताना ज़रूरी होता है, ठीक है, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यही होती हैं, बाकी तो कुछ ऐसी खास इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं हैं। और जितनी भी अगर कुछ कंफ्यूजन अगर जिसको आता है कि कहीं पर सर कंफ्यूजन लग रहा है, इसमें हम कैसे करें, क्या करें, तो ये सारी चीज़ें जो है आप मुझे फिर भी पूछ सकते हैं, ठीक है। और इस फॉर्म को कौन भर सकते हैं, कौन नहीं भर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता ही हैं, ठीक है। किसी भी तरीके से उत्तराखंड से संबंध संबंधित होने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर या तो आपके माता पिता कार्यरत हो सरकारी या अर्ध सरकारी सेवा में, या आपने हाई स्कूल और ट्वेल्थ की परीक्षा यहाँ से पास की हो, ठीक है। और आरक्षण वगैरह ये सारी चीज़ें आपको पता ही हैं। और फीस का शायद मैं आपको बता दूं दोस्तों, फीस शुल्क की बात जहाँ पर है तो शुल्क यहाँ पर नहीं पड़ेगा आपको, क्योंकि कोविड की वजह से जितनी भी परीक्षाएं होंगी वो उनके लिए फ़ीस जो है वो नहीं ली जाएगी, ये नियम बना हुआ था। तो अभी तक जितनी भी कुछ एक आध एक डेढ़ साल से जितनी भी परीक्षाएं हो रही है उनका फीस नहीं लिया जा रहा है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ थी मैंने आपको बता दी है। और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं फटाफट से। मुझे गन्ना पर्यवेक्षक का भी बताना है आप लोगों को कि गन्ना पर्यवेक्षक में क्या-क्या मांगा गया है। कोई भी कंफ्यूजन हो तो तुरंत मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप, मैं आपको डिटेल बता दूंगा। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद।